कल रात हमारे घर के पास बारिश बहुत ज़्यादा हो रही थी मतल़व बे अंत बारिश थी तो मैं बारा साड़े बारा बजे जब जॉब से बापिस गया तो मैंने बहावली को खाना खुना दिया मैं सो गया तो सुबा साड़े तीन-चार बजे अचानक ही मुझे छोटे 25 के रोने की वाज सुनाई देने लगी तो मैं उठा मैंने देखा कि ये वाज कहां से आ रही है जब देखा कि जो हमारे घर के आगे जाड़ फूक नहीं बहुत जादा फैला हुआ है जो उसमें से वाज आ रही थी तो बारिश भी पूरी पढ़ रही बाई मैं दो तीन घंटेन को ढूंडता रहा कि कौन है कैसे है फिर पता चला कि बाहुवली की मा ने यहां पे बच्चे दे दी हैं कल रात तो ये जो सामने जाड़ियां देख रही हैं यहां से निकल के आ रही है तो वहीं पे देखा कि इसने वहां पे बच्चे दे रखे हैं और बच्चे पानी में डूब रहे हैं क्योंकि रात को बारिश ही बहुत जादा हो रही थी तो जो जहां पे बच्चे दिये थे वो जगह भी थोड़ा सा नीचे को है मतलब हासपास का जो एरिया वो उपर को है जो जहां पे बच्चे दिये वो नीचे को है फिर इतनी मुश्कल से भाई सारी रात बारिश में भीग के ये बचारे चिल आ रहे सुबा सुबा तो फिर निकाला इनको ये इसमें इनोंने बच्चे दे रखे थे तो बच्चों को निकाल के फिर मैंने पहले तो सुखाया चदर में लपेट के तो जैसे ही मैं इन बच्चों को लेके जा रहतो तो देखा बाहुबली भी आ गया है बहां पे फिर बाहुबली को दिखाए बच्चे तो बाहुबली पहले दो सूंगने लगा इनको बाद में डर गया डर डुर के बाद फिर बाहुबली चला गया यहां से इसने पहली बार देके होंगे इतने चोटे बच्चे भाई तेरे भाई हैं चोटे फिर जो सामने वड़ा पलॉट है खाली सा उसमें एक कमरा भी बना हुआ है तो फिर मैंने क्या करा वहाँ पे ले जाके दो चद्दर डाल दी और इनको अच्छे से सुका कर फिर इनको वहाँ पे छोड़ दिया यह बाहुगली की मदर है और छे पपीज है न्यूबारने बिलकुल अभी इतने कोमल थे यार मुझे न बहुत लग से लग रहे थे जब मैं इनको उठा रहा था न ऐसे लग रहा था चूप का बच्चा है इतने चोटे चोटे थे तो फिर मैंने देखा गी यार फिर मैंने इनको वहीं पे छोड़ दिया वहां पे चोड़के तो अब इनको खाना पानी दिया खाना पानी देने के बाद फिर मैं हब ड्यूटी पे आगया हूँ अब शाम को देखूँगा जाके क्या बना फिलहाल ये सुरक्षित जगह पर है यहां पे इनको कोई कुछ नहीं गएगा ना ही कुछ होगा इनको तो भगवान की दया से छे के छे पपीस जो है वो सभी एक्टिव हैं बच गए हैं और मा भी ठीक है बैचारी